मोती नगर के एक शहर में निहाल नाम का एक बहुत ही गरीब आदमी रहता था। वो अंडे बेचकर अपना और अपने परिवार का गुजारा बड़ी ही मुश्किल से कर पाता था, क्योंकि सभी लोग उसकी पास की दुकानों पर ही जाकर ऑमलेट खाते थे और कोई भी उसकी दुकान पर अंडा खाने के लिए नहीं आता था, जिस वजह से उसकी दुकान पर बहुत ही कम लोग अंडा खाने के लिए आते थे, जिस वजह से उसकी कमाई भी बहुत ही कम होती थी। एक दिन जब निहाल अंडे बेच रहा होता है और कोई उसकी दुकान पर अंडा खाने के लिए नहीं आता,
कितनी देर हो गई आए हुए और अभी तक एक भी ग्राहक नहीं आया।
और फिर निहाल को खड़े खड़े देर हो जाती है, बहुत देर हो जाती है, और जब कोई भी अंडा खाने नहीं आता।
पता नहीं लोग मेरी दुकान पर अंडा खाने आते क्यों नहीं है। जिसे देखो वह दूसरी दुकानों पर ऑमलेट खाने चले जाते हैं। ऐसे तो मेरी कमाई ही नहीं हो पाएगी।
निहाल के आसपास की कई दुकानों के पास ऑमलेट की दुकानें थी, इसीलिए सभी लोग उसका अंडा खाने की बजाय ऑमलेट खाना पसंद करते, इसीलिए कोई भी उसकी दुकान पर अंडा खाने नहीं आता था और जिससे उसकी कमाई भी कम होने लगी थी।
सभी लोग ऑमलेट खाना पसंद करते हैं, पर मैं ऐसा क्या करूं जिससे मेरी दुकान पर लोग आने लग जाएं?
निहाल बेचारा सोचता रहता है, पर उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि वो करे तो क्या करे। और फिर तभी उसकी दुकान पर एक आदमी अंडा खाने के लिए आता है।
चलो कोई तो मेरी दुकान पर अंडा खाने के लिए आ रहा है।
भाई एक प्लेट अंडा लगाना।
जी अभी लगाता हूँ।
फिर निहाल आदमी को एक प्लेट अंडे की लगाकर खाने के लिए देता है।
अरे इससे अच्छा तो मैं पास की दुकान पर जाके ऑमलेट ही खा लेता। अंडा खाकर तो मेरे मुंह का सारा स्वाद ही बिगड़ गया और मेरे पैसे भी खराब हो गए।
अरे भाई ऐसा क्यों बोल रहे हो, अंडा कोई खराब चीज थोड़ी ना होती है।
पर जो स्वाद ऑमलेट में है वो अंडे में कहाँ। ये लो भाई तुम्हारे पैसे।
फिर वो आदमी निहाल के अंडे के पैसे देकर चला जाता है। उस आदमी की बात से निहाल बड़ा दुखी हो जाता है।
अरे अंडा भी कोई खराब चीज है जो वह आदमी बोलकर चला गया। हे भगवान, जिसे देखो वो ऑमलेट खाना पसंद कर रहा है। मैं क्या करूं जिससे मेरे अंडे का काम फिर से चलने लग जाए।
इसी तरह खड़े हुए निहाल को बहुत देर हो जाती है, पर उसकी दुकान पर बहुत ही कम लोग अंडा खाने आते हैं, जिसकी वजह से उसकी कुछ भी कमाई नहीं होती। और फिर जब शाम हो जाती है और उसकी दुकान पर कोई नहीं आता और सभी लोग पास की दुकान पर ऑमलेट खा रहे होते हैं, तो निहाल को बड़ा ही दुख होता है।
ऐसे मैं कब तक खड़ा रहूंगा, इससे अच्छा तो है कि मैं घर ही चला जाता हूँ।
और फिर निहाल अपना ठेला लेकर घर चला जाता है और जब उसकी बीवी पूनम ठेले पर अंडे ऐसे के ऐसे रखे देखती है, अरे ये क्या, आज भी आपके अंडे ऐसे के ऐसे ही वापस आ गए, आज भी कोई अंडा खाने नहीं आया क्या?
अब क्या बताऊं तुम्हें, जिसे देखो वह ऑमलेट ही खाना चाहता है। अब मैं अंडा छोड़कर ऑमलेट तो नहीं बेच सकता ना।
ऐसे तो हम लोग बड़ी परेशानी में आ जाएँगे, फिर घर के खर्चे भी तो है। अभी पूनम और निहाल दोनों बातें कर ही रहे थे कि तभी उसके दो छोटे बच्चे रिंकू और राजू आते हैं।
मम्मी मम्मी बड़ी ज़ोर से भूख लगी है, कुछ जल्दी से बना दो ना।
अभी बनाकर लाई मैं तुम लोगों के लिए खाना। तभी निहाल अपनी पत्नी पूनम से कहता है।
आज तुम रहने दो, मैं खाना बनाऊँगा।
ये सुनकर निहाल के बच्चे रिंकू और राजू बड़े ही खुश हो जाते हैं और शोर मचाने लगते हैं।
ये आज पापा खाना बनाएँगे। मेरे तो मुँह में अभी से पानी आने लगा। पापा जल्दी से खाना बनाओ।
ये सुनकर पूनम हँसते हुए कहती है <laughs> अच्छा तुम लोग तो ऐसे खुश हो रहे हो जैसे मैं खराब खाना बनाती हूँ।
अरे मम्मी आप भी अच्छा खाना बनाती हो पर पापा जैसा नहीं। अरे मम्मी आप हमें हर रोज एक ही खाना बनाकर खिलाती हो पर पापा जब भी कुछ बनाते हैं ना तो अलग ही बनाते हैं।
ये तो है, तुम्हारे पापा का बनाया हुआ खाना होता बड़ा स्वादिष्ट है। मैं तो कहती हूँ तुम दोनों हर रोज अपने पापा से खाना बनवाया करो। ये कहते हुए सभी हंसने लगते हैं। निहाल बड़ा ही स्वादिष्ट खाना बनाता था और वो जब भी कुछ बनाता तो कुछ अलग ही बनता था। इसीलिए सभी उसके खाना बनाने की बात सुनकर खुश हो जाते हैं और उसके खाने की तारीफ़ कर रहे होते हैं। तभी निहाल अपनी तारीफ़ सुनकर कहता है,
अरे इतना भी बढ़िया खाना नहीं बनाता मैं जो तुम मेरी इतनी तारीफ़ कर रहे हो।
अब जल्दी जाओ भी और कुछ बनाकर खिला दो।
हाँ पापा बड़ी भूख लगी है, जल्दी जाओ ना पापा। हाँ हाँ जाता हूँ जाता हूँ।
फिर निहाल किचन में जाता है और फ्रिज खोलकर देखता है तो उसमें सब्ज़ी ही नहीं होती।
अरे फ्रीज में तो सब्ज़ी ही नहीं है।
फिर वो खाना बनाने के लिए सोचने लगता है।
सब्ज़ी तो है नहीं, अरे ये तो पाव है, इसी से कुछ बनाता हूँ।
फिर निहाल फ्रिज से पाव निकालकर उसे तवे पर सेक कर उसमें अंडे रखकर बना देता है। अंडा पाव लाकर वो सभी को परोसता है।
टन टन ये रहा अंडा पाव। अंडा पाव, वाह वाह क्या खुशबू है।
ये तुमने कब बनाना सीखा?
अब देख क्या रहे हो, जल्दी से खाकर तो बताओ कैसा बना है।
फिर जैसे ही सभी पूनम, रिंकू, राजू अंडा पाव खाते हैं तो उनके मुँह से बस एक ही शब्द निकलता है।
वाह क्या अंडा पाव बनाया है पापा आपने, खाकर तो मज़ा ही आ गया। सच में इतना बढ़िया बना है। सच में पापा। पापा ये तो बड़ा ही स्वादिष्ट और यमी है, आप हर रोज अंडा पाव ही बनाकर खिलाया करो।
निहाल की पत्नी पूनम भी जब अंडा पाव खाती है तो वो भी तारीफ़ किए बिना नहीं रह पाती। वाकई में ये अंडा पाव तो बड़ा ही स्वादिष्ट है। आज से पहले मैंने ऐसा अंडा पाव नहीं खाया। ये सुनकर निहाल अपने बच्चों से कहता है।
ठीक है, मैं तुम्हें हर रोज अंडा पाव बनाकर खिलाया करूँगा।
तभी निहाल की पत्नी पूनम कहती है, आप अंडा पाव बनाकर क्यों नहीं बेचते?
तुम ये क्या कह रही हो, अंडा पाव बनाकर बेचा करूँ?
सही तो कह रही हूँ। जब हम लोगों को आपका अंडा पाव इतना पसंद आ रहा है तो सोचो ग्राहकों को कितना पसंद आएगा। और हो सकता है हमारे अंडा पाव का धंधा अच्छा चल जाए और वैसे भी अंडे बेचकर भी कौन सी कमाई हो रही है।
अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। तुम सही कह रही हो। और वैसे भी अंडे बेचकर भी कौन सी कमाई हो रही है, इससे अच्छा तो मैं अंडा पाव का धंधा ही चालू कर लेता हूँ।
और फिर अगले दिन से निहाल अंडे छोड़कर अंडा पाव बनाकर बेचना शुरू कर देता है, जिसमें चीज अंडा पाव, बटर अंडा पाव, मसाला अंडा पाव, इसी तरह वो कई तरह के अंडा पाव बनाकर बेचता है। और फिर एक दिन एक आदमी उसकी अंडा पाव की दुकान देखता है।
अंडा पाव? भाई वड़ा पाव तो सुना था, पर अंडा पाव पहली बार देख रहा हूँ। जरा दो खाकर देखता हूँ कैसा बना है।
और फिर वो आदमी निहाल की दुकान पर आकर अंडा पाव खाने के लिए माँगता है।
भाई ये अंडा पाव कितने में दिया? बीस रुपए में भैया।
फिर निहाल उस आदमी को एक अंडा पाव लगा कर देता है।
वाह क्या स्वाद है, खाकर मजा ही आ गया।
फिर वो आदमी निहाल को अंडा पाव के पैसे देता है।
भाई वाकई में अंडा पाव तो बहुत स्वादिष्ट था, खाकर मजा आ गया, धन्यवाद।
ये सुनकर निहाल को अच्छा लगता है और इसी तरह उसकी दुकान पर कुछ और लोग भी अंडा पाव खाने के लिए आते हैं।
भाई मुझे एक मसाला अंडा पाव तो देना।
और मुझे चीज अंडा पाव। ठीक है ठीक है, मैं सभी को देता हूँ।
फिर निहाल सभी को अंडा पाव बनाकर खाने के लिए देता है और जब वो सभी उसका बनाया हुआ अंडा पाव खाते हैं तो खाते ही तारीफ किए बिना नहीं रह पाते। ये देखकर निहाल को बड़ी खुशी होती है।
मेरा बनाया हुआ अंडा पाव लोगों को पसंद आ रहा है, इससे अच्छी तो क्या ही बात होगी।
इसी तरह निहाल की दोपहर तक काफी अंडा पाव बिक जाते हैं और उसकी कमाई भी अच्छी हो रही थी। और फिर शाम होने तक उसकी दुकान पर अंडा पाव खाने वालों की भीड़ जमा हो जाती है और उसके सारे अंडा पाव खत्म हो जाते हैं और उसकी खूब अच्छी कमाई होती है।
आज मेरा पहला दिन था और मेरी दुकान पर अंडा पाव खाने वालों की कितनी भीड़ जमा हो गई और मेरी कमाई भी अच्छी हुई है। इतनी कमाई तो मेरी कभी अंडा बेचने पर भी नहीं हुई। लगता है अब हमारे दुख के दिन खत्म होने वाले हैं। अब मैं जल्दी से घर जाता हूँ और पूनम और बच्चों को बताता हूँ कि आज मेरी इतनी कमाई हुई है।
फिर निहाल खुशी खुशी घर जाता है और अपनी पत्नी पूनम को बताता है, अरे वाह, ये तो बड़ी खुशी की बात है। आज पहले ही दिन इतनी अच्छी कमाई हो गई और लोगों को आपका बनाया हुआ अंडा पाव भी पसंद आया। इससे अच्छी तो कोई बात हो ही नहीं सकती। लगता है अब सब कुछ ठीक हो जाएगा।
हाँ, मुझे भी लगता है सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब अब जल्दी से कुछ बनाकर खिला दो, बड़ी भूख लगी है।
क्या खाओगे? अंडा पाव? ये सुनकर निहाल और उसकी पत्नी पूनम हंसने लगते हैं। फिर पूनम अपने पति निहाल के लिए खाना बनाने चली जाती है और खाना खाते ही निहाल को नींद आ जाती है और फिर सभी लोग जाकर सो जाते।